किसी ने सच ही कहा है कि पैसों से आप इस दुनिया में सब कुछ नहीं खरीद सकते। करण जौहर को फिल्म इंडस्ट्री का सबसे अमीर इंसान कहा जाता है। वह वो सब कुछ करते हैं जो वह करना चाहते हैं, लेकिन कई बार जीवन में कुछ चीजें आपको हासिल नहीं होती हैं। हाल ही में एक इंटरव्यू में करण जौहर काफी इमोशनल हो गए। दरअसल उन्होंने बताया कि उनकी लाइफ अधूरी है। उनके मन में लाइफ पार्टनर के न होने का एक मलाल है। फिल्म कंपेनियन संग बातचीत में करण जौहर ने कहा, काश मैंने अपनी पर्सनल लाइफ पर ध्यान दिया होता। मुझे नहीं लगता है कि मैंने ध्यान दिया है। बतौर पेरेंट मैं आज के समय में खुद को कंप्लीट महसूस करता हूँ। अच्छा किया कि मैंने यह सेरोगेसी का कदम उठाया। इसमें भी मैं शायद पाँच साल लेट हो गया। मुझे यह चीज पहले कर लेनी चाहिए थी। यह रिलेशनशिप बिल्डिंग, प्रोड्यूसर बिल्डिंग और स्टूडियो बिल्डिंग के बीच मैं अपनी पर्सनल लाइफ भूल ही बैठा। करण जौहर ने आगे कहा कि मेरे जीवन का सबसे बड़ा मलाल मुझे यह है कि मैंने सही समय पर अपनी पर्सनल लाइफ पर ध्यान नहीं दिया और न ही यह सोचा कि मुझे आगे जीवन में इस चीज़ की ज़रूरत पड़ सकती है। मुझे लगता है कि अब बहुत देरी हो चुकी है जब मैं एक लाइफ पार्टनर की खोज में निकलूं, पहाड़ों पर जाऊं, उसका हाथ थामूं। एक लाइफ पार्टनर आपके लिए जो करता है वह मेरे साथ हो, लेकिन अब मैं यह खुशी नहीं जी पाऊंगा। कुछ चीजें आप अपने पार्टनर के साथ ही कर सकते हो जो मैंने मिस कर दी लाइफ में। सोलमेट, लाइफ पार्टनर, रिलेशनशिप, प्यार और रोमांस मैंने सब कुछ मिस कर दिया। मेरे दिल में यह खाली स्पॉट अब नहीं भर सकता। यह मेरी लाइफ का बहुत बड़ा रिग्रेट है। करण जौहर हमेशा बॉलीवुड सितारों के लिए हाई प्रोफाइल पार्टी आयोजित करते हैं। पिछले दिनों उनके बर्थडे पर बॉलीवुड सितारों का मेला लगा था। बॉलीवुड के बड़े कलाकारों ने करण के बर्थडे पर खूब धमाला मचाया था। करण जौहर single parent हैं। उन्होंने दो बच्चों को गोद लिया है। वर्कफ्रंट की बात करें तो करण जौहर ने बुधवार को ब्रह्मास्त्र का ट्रेलर रिलीज किया है। यह फिल्म में आलिया भट्ट, अमिताभ बच्चन, मौनी रॉय और रणबीर कपूर लीड रोल में नजर आने वाले हैं। इसके अलावा कुछ समय में करण जौहर की फिल्म जुग जुग जियो और रॉकी और रानी की प्रेम कहानी रिलीज होने वाली है। करण जौहर एक एक्शन फिल्म का निर्देशन संभालने वाले हैं, जिसकी घोषणा उन्होंने अपने जन्मदिन के मौके पर की थी।